हेलो फ्रेंड्स, आज हम डिस्कस करेंगे Concentration cells without transport के बारे में। देखिए, इस तरह के सेल्स की बात करें तो इसमें दो इलेक्ट्रोलाइटिक सॉल्यूशंस डायरेक्ट कांटेक्ट में नहीं होते हैं और इन सेल में जो आयंस का transport है वो एक सॉल्यूशन से दूसरे सॉल्यूशन में डायरेक्टली नहीं होता है। अब इसको समझने के लिए हम एक सिंपल इलेक्ट्रोकेमिकल सेल का एग्जाम्पल लेते हैं और इस इलेक्ट्रोकेमिकल सेल को हम इस तरह से रिप्रेजेंट करेंगे। अब देखिए, यहाँ पर जो A1 है वो HCl की एक्टिविटी हो जाएगी और सॉल्यूशन में H प्लस आयंस की एक्टिविटी ये हो जाएगी और क्लोराइड आयन की एक्टिविटी ये हो जाएगी। अब देखिए, इस सेल में जो रिडक्शन होता है वो राइट हैंड इलेक्ट्रोड पर होता है और जो ऑक्सीडेशन है वो लेफ्ट हैंड इलेक्ट्रोड पर होता है। तो इस तरह से इस सेल के लिए जो दो हाफ रिएक्शंस हैं उसको हम इस तरह से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। देखिए, रिडक्शन हाफ सेल रिएक्शन की बात करें तो इसमें Ag प्लस का रिडक्शन सॉलिड Ag में होता है और ऑक्सीडेशन हाफ सेल रिएक्शन की बात करें तो इसमें हाफ H2 का ऑक्सीडेशन H प्लस में होता है। तो इस तरह से वन फैराडे इलेक्ट्रिसिटी ऑब्टेन करने के लिए हम इक्वेशन वन और इक्वेशन टू को ऐड करेंगे, जिससे हमारे पास नेट रिएक्शन आ जाती है। अब हम इसी तरह का एक सेम सेल कंसिडर कर रहे हैं जिसमें HCl सॉल्यूशन की जो एक्टिविटी है वो A2 कंसिडर कर रहे हैं। तो ये हो जाएगा सेल और इस सेल के लिए वन फैराडे ऑफ इलेक्ट्रिसिटी के लिए जो नेट सेल रिएक्शन होगी उसको हम इस तरह से रिप्रेजेंट करेंगे। यहाँ पर हमने एक्टिविटी को A2 से रिप्रेजेंट किया है, इसलिए यहाँ पर भी एक्टिविटी को हम टू सब स्क्रिप्ट से रिप्रेजेंट करेंगे। अब इसके बाद हम एक ऐसी सिचुएशन कंसिडर करते हैं जिसमें ये दोनों सेल्स एक दूसरे के साथ इस तरह से कनेक्टेड हैं कि ये दोनों करंट को ऑपोजिट डायरेक्शन में सेंड करते हैं। तो इस तरह से जो कंबाइंड सेल होगा उसको हम इस तरह से रिप्रेजेंट करेंगे। अब इस कंबाइंड सेल के लिए वन फैराडे ऑफ इलेक्ट्रिसिटी पासेस के लिए जो ओवरऑल रिएक्शन होगी उसको ऑब्टेन करने के लिए हम इक्वेशन फोर में से इक्वेशन थ्री को सब्ट्रैक्ट कर देंगे, तो हमारे पास ये इक्वेशन आती है। अब इस इक्वेशन को अगर हम देखें तो वन फैराडे ऑफ इलेक्ट्रिसिटी के फ्लो के लिए H प्लस आयन और Cl माइनस आयन के वन मोल एक्टिविटी A2 से एक्टिविटी A1 में ट्रांसफर होते हैं, या हम ऐसा कह सकते हैं इस रिएक्शन में जो HCl का वन मोल है वो A2 एक्टिविटी वाले सॉल्यूशन से A1 एक्टिविटी वाले सॉल्यूशन में ट्रांसफर हो रहा है। तो इस तरह से ये जो सेल है उसके लिए हम ईएमएफ को इक्वेशन नंबर सिक्स के हेल्प से कैलकुलेट कर सकते हैं। यहाँ पर ये हो जाएगा H प्लस आयन के लिए और ये हो जाएगा क्लोराइड आयन के लिए।
अब देखिए, यहाँ पर हम जब इसको फर्दर सॉल्व करते हैं तो हमारे पास इक्वेशन सेवन आ जाती है। देखिए, यहाँ पर हम आर टी अपॉन एफ को कॉमन ले लेंगे और फिर लॉग को सॉल्व कर देंगे। फिर जो एक्टिविटी है उसको सॉल्व करने के लिए हम इन रिलेशनशिप का यूज करेंगे। देखिए, जैसे यहाँ पर a प्लस टू और a माइनस टू लिखा है, यहाँ पर x की वैल्यू वन है और यहाँ पर y की वैल्यू वन है, तो हम इन दोनों को कंबाइन करके इस फॉर्म में लिख सकते हैं। अब यहाँ पर ये जो दोनों वैल्यूज हैं वो इलेक्ट्रोलाइट के दो सॉल्यूशंस के लिए मीन आयोनिक एक्टिविटीज हो जाएगी और E के साथ जो हमने डब्ल्यू ओ टी सबस्क्रिप्ट लिखी है वो विदाउट transference को रिप्रेजेंट करती हैं। अब देखिए, अगर हम यूनी यूनिवैलेंट इलेक्ट्रोलाइट की बात करें तो उनके लिए हम एक्टिविटी को इस तरह से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। अब इस इक्वेशन की हेल्प से हम इक्वेशन सेवन को इस फॉर्म में लिख सकते हैं। ये हो जाएगी इक्वेशन नंबर नाइन। इस इक्वेशन में जो ए वन और ए टू है वो एच सी एल की दो सॉल्यूशंस में एक्टिविटीज हो जाएगी। अब देखिए, इस सेल के लिए हम ये ऑब्जर्व करते हैं कि इलेक्ट्रोलाइट का ट्रांसफर एक सॉल्यूशन से दूसरे सॉल्यूशन में डायरेक्टली नहीं होता है, मींस ये इनडायरेक्टली होता है। तो इस तरह के सेल को हम Concentration cells without transference कहते हैं। अब देखिए, यहाँ पर ये जो ट्रांसफर है वो इस मिडिल इलेक्ट्रोड की वजह से होता है और अगर हम इस मिडिल इलेक्ट्रोड को यहाँ से रिमूव कर देते हैं तो उस केस में जो एच सी एल के दो सॉल्यूशंस हैं वो डायरेक्टली कांटेक्ट में आ जाते हैं और इस तरह से जो सेल है वो Concentration cells without transference बन जाता है।